हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ एक बहुत ही खूबसूरत और practically well maintained and well made horse farm, जिसके ओनर हैं सुखविंदर सिंह सिद्धू जी, जिनको प्यार से लोग नीटा भाई बोलते हैं। सिद्धू साहब का काफ़ी एक्सपीरियंस है ब्रीडिंग में और ये शो भी जज करते हैं और इनका एक्सपीरियंस इनके stud farm के बनाने में भी नज़र आया। बहुत ही अच्छा हवादार फार्म बनाया है इन्होंने, जिसके आगे चौदह फीट का बरामदा है और चौदह बाई चौदह के ही कमरे हैं। इन कमरों में हवा का, पानी का, धूप का, सब चीज़ों का तो ध्यान रखा ही गया है। उसके अलावा खूबसूरती का भी बहुत ध्यान रखा गया। हर एक चीज़ इन्होंने वेरी डिटेल्ड बनाई है। खूबसूरत गेट है, अंदर भी जालियां लगाई हैं ताकि हवा क्रॉसिंग रहे और नीचे बहुत ही अच्छी बालू मिट्टी जो डेजर्ट की रेत है उसका भी इन्होंने प्रबंध किया है। हर एक कमरे में घोड़े के खाने के लिए ठान बनाया गया है और अंदर ही पानी की व्यवस्था है। लेटर ऑन ये शायद इसको पीछे एक एक पैडक भी देने वाले हैं ताकि घोड़े का दिल करे घोड़ा अंदर जाए, घोड़े का दिल करे घोड़ा बाहर जाए। सब कमरों में पंखों की व्यवस्था है और इतनी गर्मी में भी वेंटिलेशन होने की वजह से इनका जो फार्म है वो काफ़ी ठंडक वाला है और इसकी छत जो है वो कंक्रीट की स्लैब बनाई गई है और ये बरामदे में कुछ ठान दे दिए गए हैं ताकि अगर इमरजेंसी में घोड़े बढ़ जाए या कमरों में कोई काम चल रहा है तो इस जगह पे भी आप अपने घोड़े बांध सकते हैं। बड़ा फार्म है और बहुत ही खूबसूरत है, मगर फ्रंट का काम बाकी है तो मैंने गुस्ताखी नहीं की उसको बाहर से दिखाने की। केवल और केवल जो अंदर बना बन गया है फार्म उसको ही मैंने दिखाया। सिद्धू साहब के पास घोड़ों की कलेक्शन भी अच्छी है, फिर भी मैं थोड़े घोड़े दिखा देता हूँ क्योंकि मुझे हमेशा ही घोड़ों को पर्टिकुलरली photography के लिहाज से देखने की आदत है और वैसी खूबसूरती आप फ़ोन वाले कैमरे से कई बार नहीं दिखा सकते वीडियो में। फिर भी मैं कोशिश करूँगा कि सिद्धू साहब के पास कैसे घोड़े हैं और यही घोड़े अगर आप फ़ोटोज़ में देखोगे तो बहुत खूबसूरत दिखते हैं क्योंकि उन दिनों में इनकी प्रॉपर तैयारी, प्रॉपर जगह पे खड़ा करना होता है। वैसी खूबसूरती कई बार फ़ोन के कैमरा से नज़र नहीं आती है, इसीलिए मैं घोड़ों पे स्ट्रेस ना दे के आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ सिद्धू साहब का stud farm.
फार्म खूबसूरत तो हो ही, बहुत अच्छा है और वो घोड़ों के लिए आरामदायक हो, उससे भी बड़ी बात है, क्योंकि आपके खूबसूरत घोड़े एक बहुत ही आरामदायक जगह में रहें, उससे बढ़िया एक हॉर्स लवर के लिए कुछ भी नहीं है। और आगे बरामदा होने की वजह से बारिश में, गर्मी में आप कंपाउंड के अंदर ही घोड़े देख सकते हैं। और सिद्धू साहब का फार्म इतना नीट एंड क्लीन है कि स्टेबल्स के बाहर बैठ के ही हमने ब्रेकफास्ट भी किया। अगर फार्म में वेंटिलेशन नहीं होगी तो stud farm काफ़ी स्टिंकी हो जाते हैं और वहाँ पे बैठने का कभी किसी का दिल नहीं करता।